मीडिया के लाख कोशिशों के बावजूद जो विपक्षी गठबंधन है उसमें दरार नहीं पड़ रहा है। 31 से लेकर 1 तक, 31 अगस्त से लेकर 1 तारीख तक बड़ी बैठक होने जा रही है। 31 अगस्त को मुंबई में बैठक शुरू होगी। मेजबानी इस बार उद्धव ठाकरे कर रहे हैं। शरद पवार भी बड़ा चेहरा होंगे। मैं आपको बताऊंगा कि क्या इस गठबंधन में बीएसपी आने वाली है। कुंवर दानिश अली की मुलाकात हुई है नीतीश कुमार से। नीतीश कुमार ने कहा है कि चार और बड़े दल, जिसमें वो दल भी शामिल हैं जो एनडीए गठबंधन में शामिल थे, हमारे साथ आने वाले हैं। कौन है वो दल और क्या होगा अब? नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. 31 अगस्त को मुंबई में विपक्षी दलों की तीसरी बैठक होगी, वो एक तारीख तक चलेगी। क्या-क्या फैसले होंगे, झंडा कौन किस सीट पर लड़ेगा और क्या बीएसपी INDIA गठबंधन में शामिल होने जा रही है, ये तमाम खुलासे इस वीडियो में होंगे। लेकिन सबसे पहले बात इस गठबंधन की शुरुआत की। नीतीश कुमार बीजेपी से हटते हैं, आरजेडी के साथ जाते हैं और पहली बैठक उनके पहल पर, पहले तो वो नेताओं से मिलते हैं, पहली बैठक उनके पहल पर होती है कहाँ? पटना में। दूसरी बैठक कहाँ होती है? बैंगलोर में। तीसरी बैठक होने जा रही है मुंबई में। अब उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, नवीन पटनायक, नवीन पटनायक से वो मिलते हैं। नवीन पटनायक अपने आप को मिडिल में रखना चाहते हैं, लेकिन सोचिए नवीन पटनायक के लिए अब धर्म संकट है। अगर उन्होंने INDIA गठबंधन में शामिल नहीं हुए तो मुस्लिम वोट, दलित वोट उनके हाथों से जाएगा, आदिवासी वोट उनके हाथों से जाएगा। सिर्फ सवर्णों के वोट से तो सरकार नहीं चलेगी, क्योंकि ओबीसी वोट पर वहां बीजेपी की नजर है। तो क्या नवीन पटनायक बीजेपी के साथ आकर मिलकर चुनाव लड़ेंगे, जिसकी कोई संभावना नहीं है। ऐसे में हो सकता है कि जब मुकाबला ट्रायंगुलर होगा तो दलित, पिछड़े, मुसलमान, आदिवासी वोट लेकर कांग्रेस जो है वो उड़ीसा में खेल कर दे और बीजेपी नवीन पटनायक देखते रह जाए। वही स्थिति होगी चंद्रबाबू नायडू की या फिर जगनमोहन रेड्डी की आंध्र प्रदेश में। जगनमोहन रेड्डी दिखना नहीं चाहते हैं बीजेपी के साथ, क्योंकि मुस्लिम वोट बड़ा वोट बैंक है, वो हट जाएगा। साथ ही दलित, आदिवासी और पिछड़े बैकवर्ड जो हैं वो देश भर में अब बीजेपी के खिलाफ हैं सवर्ण तुष्टिकरण से। बीजेपी में भले ओबीसीकरण हो रहा है, ओबीसी मंत्री बनाए जा रहे हैं, लेकिन जो ब्यूरोक्रेसी है, जो media, judiciary, college, university bureaucracy है, वाइस चांसलर, यूनिवर्सिटी, सब जगह ओबीसी, एससी, एसटी को नौकरियां नहीं मिल रही है। लोग खार खाए बैठे हैं और वो इस बार सबक सिखाने के मूड में है।
वहीं दक्षिण भारत में अगर जगन मोहन रेड्डी कांग्रेस के साथ नहीं आते हैं या महागठबंधन में नहीं आते हैं तो वहां भी कांग्रेस खेल कर देगी। यही स्थिति होने जा रही है इस बार आ, आ, तेलंगाना में। लेकिन तेलंगाना में या मध्य प्रदेश सबसे कमजोर कड़ी है राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, जहां बीएसपी अपना दम दिखा रही है। तो यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, ये पांच राज्य अगर बीएसपी गठबंधन में आती है तो गठबंधन को इन पांच राज्यों में फायदा होगा। अगर बीएसपी गठबंधन में नहीं आती है तो यकीन मानिए कांग्रेस की नैया डूब जाएगी। हिंदी पट्टी में बेहतर कर सकती है अगर गठबंधन कमजोर होता है। लोग कह रहे थे शरद पवार, शरद पवार के भतीजे भले चले गए हों लेकिन शरद पवार अभी भी बने हुए हैं। मतलब कांग्रेस और शिवसेना और शरद पवार की ताकत अभी दिख रही है। अब वो चार दल कौन हो सकते हैं? चार दल का मतलब है बीएसपी हो सकती है जो गठबंधन में आए, मुकेश सहनी बिहार में गठबंधन में आ सकते हैं, और दो ऐसे दल जो बीजेपी में है लेकिन वो भी गठबंधन में आना चाहते हैं। कहा जा रहा है कि दानिश अली के बाद लगभग ये बात माना जा रहा है कि मायावती जी को कोई बड़ा ऑफर चाहिए, उसके बाद वो गठबंधन में शामिल होंगी क्योंकि उन पर दबाव भी है। लेकिन मायावती जी ने पहले ऐलान तो किया है कि वो गठबंधन में नहीं आएंगे, लेकिन मजी हुई नेता हैं, तमाम फैसले अंतिम वक्त तक करती हैं, देख रही हैं, तेल देख रही हैं, तेल की धार देख रही हैं। लेकिन एक बात तो तय है कि विपक्षी गठबंधन में कोई टूट की खबर अब तक सामने नहीं आ रही है। रही बात सबसे कमजोर कड़ी जो आम आदमी पार्टी की दिख रही है, दरअसल आम आदमी पार्टी अपना टैक्टिस, अपना ताकत दिखा रही है। वो पंजाब के जो सवर्ण नेता है वो बहुत सिर चढ़े हैं, नकबोले हैं, मुंह बोले हैं। वो चाहते हैं कि पंजाब में जहां आम आदमी पार्टी की सरकार है वहां उनसे लड़ना चाहते हैं। आम आदमी वही प्रेशर बना रही है। दिल्ली में भी वो लड़ना चाहते हैं, वही प्रेशर बना रही है। अगर कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी को दिल्ली में और पंजाब में सीटें नहीं दी, गठबंधन नहीं किया, तो यकीन मानिए राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में भी नुकसान होगा। तो लब्बो लुआब ये है कि जो ये जो गठबंधन हो रहा है इसमें अब तक सब नेता एकजुट हैं, चार और पार्टी बढ़ेगी। 31 अगस्त और एक और एक तारीख को होगा क्या? दरअसल सीटों के बंटवारे होंगे। कहा जा रहा है कि चेयरपर्सन जो है वो खड़गे हो सकते हैं, लेकिन कांग्रेस ने पहले ही साफ कर दिया है कि उनका प्रधानमंत्री बनने में कोई रुचि नहीं है, वो गठबंधन को मजबूत करना चाहते हैं। नीतीश कुमार लगातार कोशिश कर रहे हैं, विपक्षी एकता की धुरी बने हुए हैं। मैं फिर कह रहा हूं, 2024 में इस देश में कोई प्रधानमंत्री होगा तो वो दलित होगा या पिछड़ा होगा, हमसे लिखवा कर रख लीजिए, या फिर वो आदिवासी होगा, ये तो एकदम तय मान लीजिए। रही बात अगर बीएसपी इस गठबंधन में जाती है तो उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता है। बस शर्त इतनी है कि कांग्रेस इसको कैसे लेती है। आम आदमी पार्टी हो या बीएसपी हो, वो चाहती है कि राज्यों में भी उसके साथ गठबंधन हो, ये नहीं कि सिर्फ लोकसभा में। कांग्रेस चाहती है कि लोकसभा में गठबंधन हो लेकिन राज्यों में गठबंधन ना हो। तो मिला जुला के बीजेपी के लिए सबसे मुश्किल है 2024 का चुनाव बीजेपी के लिए सबसे मुश्किल चुनाव होने जा रहा है, क्योंकि उसको हर जगह 100% करना होगा, जिसकी संभावना बहुत कम है। उसके पास गेन करने के लिए कोई राज्य नहीं है। पश्चिम बंगाल जहां वो गेन कर सकती थी, वहां लेफ्ट, कांग्रेस और ममता लड़ेगी तो बीजेपी का नाम लेवा नहीं है। तमिलनाडु में नाम लेवा नहीं है, केरल में नाम लेवा नहीं है, तो लीड वो नुकसान सब जगह उठाना पड़ेगा। दिल्ली में वो 100% जीतती है 7 सीटें, वहाँ नुकसान हो सकता है, कांग्रेस और केजरीवाल एक साथ लड़े। हरियाणा में नुकसान होता दिख रहा है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में भी नुकसान होता दिख रहा है, कर्नाटक में नुकसान होता दिख रहा है उसे, बिहार में नुकसान होता दिख रहा है, और यूपी में अगर 40 से 50 सीटों का नुकसान हो गया तो बीजेपी का खेला खत्म हो जाएगा। तो एक बात तो तय है कि मीडिया की लाख कोशिशों के बाद भी अभी भी INDIA गठबंधन का जो संख्या है उसमें दलों की वो बढ़ने की संभावना है। नीतीश कुमार ने कहा है 4 दल और एंटर होंगे और बढ़ेंगे। बीएसपी को लेकर अब इन लोगों का एक साफ साफ इन्होंने एक रास्ता बना लिया है कि दलित समाज को ये मैसेज देना है कि हम गठबंधन चाहते हैं बीएसपी से, बीएसपी खुद गठबंधन नहीं कर रही है, नतीजा ये होगा कि दलित समाज उनके साथ आएगा। यही बीएसपी, यही गठबंधन जो है वो ओवैसी के लिए करना चाह रही है। वो मैसेज देना चाह रही है कि हम गठबंधन के लिए ओवैसी को कह रहे हैं, लेकिन ओवैसी आना नहीं चाहते हैं। लेकिन एक बात तो तय है कि चाहे मुस्लिम्स हों या दलित हों या आदिवासी हों या पिछड़े हों, वो फिलहाल बीजेपी से सबसे ज़्यादा त्रस्त और प्रताड़ित हैं। बीजेपी के लिए आखिरी मौका होगा, अगर सवर्णों का तुष्टिकरण वो नहीं रोकती है, S C S T O B C के संवैधानिक अधिकार नहीं देती है, जाति जनगणना को वो राष्ट्रीय मुद्दा नहीं बन, जाति जनगणना नहीं कराते हैं, अभी भी बीजेपी के रूप में एक पत्ता है, वो कोलेजियम सिस्टम को हटा दे, कम से कम ओबीसी शेड्यूल कास्ट तो वोट कर ही देगा, ट्राइबल वोट कर ही देगा। लेकिन ये संभव ही नहीं है कि सवर्णों के हितों की अनदेखी कर पाए बीजेपी। अगर वो सवर्णों के हितों की अनदेखी नहीं कर पाती है तो पानी बहुत बह गया है, लोगों में बहुत जागरूकता आ चुकी है, एससी एसटी ओबीसी आदिवासी ये सब उसको वोट देने के पक्ष में नहीं है। और इस बार सबसे बड़ा चैलेंज मिल रहा है, किसान जाति नाराज है, एससी एसटी ओबीसी नाराज है, मुस्लिम नाराज हैं, हिंसा जिस तरह से बढ़ रही है और जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक दायरे, दायरे में इसके बाहर जाकर काम हो रहा है, मैं फिर कह रहा हूं कि बीजेपी के लिए मुश्किल है। और INDIA गठबंधन अब लगातार तीसरे चरण में जा रहा है, जहां अगर उनके नेता एकजुट दिख रहे हैं और कोई टूट-फूट की कोशिश नहीं हो रही है। मीडिया लगातार कोशिश कर रही थी कि इसको मैनिपुलेट किया जाए, लेकिन जैसे जैसे मीडिया आलोचना करती है INDIA गठबंधन की या सत्ता पक्ष के लोग आलोचना करते हैं, उसकी क्रेडिबिलिटी, विश्वसनीयता और बढ़ रही है, क्योंकि टीवी अखबार पर से लोगों का भरोसा उठ गया है। INDIA गठबंधन की कोशिश होगी कि बीएसपी और ओवैसी इन दोनों को अप्रोच किया जाए, उनको ऑफर किया जाए। अगर वो नहीं आते हैं तो उनके समर्थक खुद ब खुद INDIA गठबंधन के साथ हो जाएंगे, क्योंकि फिलहाल जो बीजेपी विरोधी वोट है उनकी आम राय है, आम परसेप्शन है कि गठबंधन में ही चुनाव लड़ा जाए, एक तरफ बीजेपी दूसरी तरफ गठबंधन। और जो भी विपक्षी वोटर है, अगर जो लोग गठबंधन में नहीं जाएंगे उनके वोटर हो सकता है उनको छोड़ दें। फिलहाल अरविंद केजरीवाल हो या नीतीश कुमार हो, जिनके बारे में ज़्यादा अफवाहें फैलती है, एक बात तो तय है कि चाहे खड़गे प्रधानमंत्री बने या नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बने या मायावती प्रधानमंत्री बने या कोई शेड्यूल्ड ट्राइब के प्रधानमंत्री बने, इस बार कोई अम्बेडकराइट बहुजन ही प्रधानमंत्री बनेगा। और हो सकता है कि आपको आज़ा आज़ादी के बाद सबसे ज़्यादा सेकुलर, सबसे ज़्यादा अम्बेडकराइट सोशल जस्टिस के मानने वाले लोग प्रधानमंत्री बन सकता है। क्योंकि मैं फिर कह रहा हूँ, घनी रात के बाद एक शानदार सवेरा होता है। जिस तरह से पिछले दस सालों में बीजेपी ने राजनीति की है, उस हिसाब से एससी, एसटी, ओबीसी और अल्पसंख्यक समाज के लोग सबसे ज़्यादा एकजुट हुए हैं। इससे ज़्यादा सोशल, और इसमें सबसे बड़ी भूमिका सोशल मीडिया की है। मेरे सूत्र बता रहे हैं कि बीजेपी ने तैयारी शुरू कर दी है कि अब उनको यूट्यूबर से अपना प्रचार करवाना है, टीवी अखबार से नहीं। क्योंकि टीवी अखबार दिन को रात दिन कहते हैं तो लोग रात समझते हैं, रात को भी दिन कहते हैं। टीवी अखबार की एक विश्वसनीयता हो गई है कि वो जो कहे लोग उसके उल्टा सोचते हैं। कई बार टीवी सही भी बोलती है तो लोगों को लगता है कि ये झूठ बोल रहा है। तो बीजेपी की कोशिश है कि यूट्यूबर्स को अपने तरफ साधा जाए, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को साधा जाए। लेकिन फिलहाल तमाम कोशिशों के बावजूद INDIA गठबंधन में एकजुटता बनी हुई है और इसका सीधा सीधा असर बीजेपी पर देखने लगा है। अगर आमने सामने का मुकाबला होगा, ए वन बाई वन का मुकाबला होगा, तो बीजेपी के लिए मुश्किल हो जाएगी चुनाव जीतना, क्योंकि उसे 270 सीटें करनी है, 275 करनी है, जो संभव नहीं है अगर उसे नुकसान होता है। 300 सीटें अभी बीजेपी के पास, तब जब उसने हरियाणा, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, यूपी में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया है। क्या ये वो परफॉर्मेंस दोहरा पाएंगे? लगता है नहीं। लेकिन सबकी नज़र ओवैसी और मायावती जी पर है। अगर ये दोनों गठबंधन में शामिल नहीं होते हैं तो क्या लगता है आपको, उनके समर्थक उनके साथ बने रहेंगे या छोड़ देंगे? लेकिन कांग्रेस जो है वो किस तरह का रवैया अपनाती है? कांग्रेस को ये तो घोषणा करना पड़ेगा कि उनका प्रधानमंत्री पद में कोई दिलचस्पी नहीं है, ताकि जो रीजनल पार्टियां हैं वो अपने लिए संभावना देखे और गठबंधन में आए, और ये होता दिख रहा है। तो 31 से लेकर 1 तारीख तक, 31 अगस्त को बैठक शुरू होगी और 1 सितंबर को खत्म होगी, और इसमें झंडा, INDIA का झंडा और सीटों का बंटवारा और संयोजक कौन होगा, वो सब कुछ साफ हो जाएगा।
क्या करेंगी Mayawati? क्या वो गठबंधन में जाएंगी? आपकी क्या राय है? ओवैसी क्या करेंगे? क्या गठबंधन में जाएंगे? आपकी क्या राय है? अगर क्या ये दोनों गठबंधन में नहीं जाते हैं तो अपने कैडर वोटों को बनाए रख पाएंगे? ये भी बड़ा सवाल है। लेकिन Mayawati या ओवैसी मंझे हुए खिलाड़ी हैं, हो सकता है वो अपने पत्ते अंतिम समय में खोलें। आपकी क्या राय है? INDIA गठबंधन टूट जाएगा या बना रहेगा? आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।